अगर आप एक PC user हो, चाहे हो laptop हो या फिर desktop हो, तो आप अपने computer में C drive को तो ज़रूर देखा होगा C drive में हम हमारे operating system को install करते हैं, उसके साथ साथ जो भी ज़रूरी applications होती हैं, उनको भी install करते हैं क्या आपने कभी सोचा है हमारे computers में A drive और B drive क्यों नहीं होता? आज की इस वीडियो में आपसे इसी बार में बात करने वाला हूँ हेलो दोस्तों मेरा नाम है सोमजीत, आप देख रहेगी किसे हम में YouTube चैनल, चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं तो जैसे कि दोस्तों सब जानते ही हो कि जैसे हम हमारे computer को build करते हैं या फिर एक नया computer हमारे market से खरीद के लाते हैं तो उसमें जब ही हम एक नया storage device connect करते हैं और उसमें operating system install करने जाते हैं तो जिसी भी drive पे operating system हम install करते हैं उसको हमेशा C drive later assign होती है ऐसा Q होता है और उसके साथ आपने ये भी जरू notice किया होगा कि C drive ऐसा इन हो गया ठीक है उसके बाद जो भी logical drives हम create करते हैं जो भी partition हम create करते हैं या फिर अगर हम कोई एक नया hard drive लगाना चाहते हैं तो उसको जो drive letters मिलती है और C drive के बाद ही होता है मतलब कि D, E, F, G, H, F तो ऐसे अलग-अलग drive letters मिलती ही जाती है उस टाइम पर market में hard disk या SSD नाम की कोई बस्तू ही अविलेबल नहीं थी उस टाइम पर data store करने के लिए जो चीज अविलेबल थी ओ है floppy drive या फिर floppy disk floppy disk कहाना सही होगा floppy drive नहीं floppy disk तो floppy disk में हम उस टाइम पर operating system को भी store करते थे उसके साथ साथ जो भी हमारा important data होता था वह भी store करते थे उसी floppy disk में अब floppy disk में data को read या फिर राइट करने के लिए कुछ तो चाहिए obviously हुआ पर चाहिए floppy drives तो floppy drives को यहाँ पर उस टाइम पर हमारे computer में कोई और तरीके का drives available नहीं था तो इसलिए floppy drives को जो पहले समाने में floppy drives आया था computer की शुरू आती दौर में जो floppy drives आया था उनको यहाँ पर drive letter sign किया गया उसके बाद इस तरह के floppy drives है इनके बाद या फिर इस तरह के floppy disk है इनके बाद एक और नए तरीके का floppy drives मार्केट में देखने को मिला floppy drive या floppy disk जो भी आप कहलो floppy drive में डालने के लिए हमें floppy disk चाहिए एक नए तरीका का floppy disk हमें मार्केट में देखने को मिला यह जो floppy disk थे इसका form factor भी काफी छोटा था जो पहले जमाने के floppy disk थे उसके मुकाबले में और उसके साथ साथ इसमें जादा मात्रा में हम डेटा भी स्टोर कर सकते थे पहले जमाने में जो floppy disk आया था उसका form factor था 8 inches जो उसके बाद floppy disk आया था उसका size था 5.25 inches उसके बाद जो floppy disk आया उसका size था सिर्फ 3.5 inches तो आप सोच सकते हो कि धिरे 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 floppy disk छोटा होता गया और उसके साथ यहां पे जो capacity है जो memory capacity है वो भी बढ़ता गया पर य 1.44 MB मेगाबाइट तो बहुत ही कम है पर फिर भी उस टाइम के हिसाब से बहुत था तो यहां पे जो यह नई तरीके का floppy drive या floppy disk देखने को मिला इन floppy drives को assign किया गया drive letter B उसके बाद जब hard drives आया तो यहां पे hard drives को तो obviously drive letter A और drive letter B नहीं मिल सकता क्योंकि पहले से ही A और B तो result है floppy drives के द्वारा तो इसी के लिए जो hard drives थे इनको assign किया गया drive letter C तो यहीं reason है जिसकी बज़ा से हमें आज की rate में भी computers में drive letter A और drive letter B देखने को नहीं मिलता है आज की rate पे भी जो modern computers हैं यहां पे obviously floppy disk drive तो नहीं होता है पर यहां पे जो drive letter A है और drive letter B है यह पहले से result है यहां पे floppy drives के द्वारा basically कहा जाए 2006 के बाद जितने भी यहां पे नए computers आये हैं उनमें floppy drives का कोई भी option नहीं था floppy disk insert करने की कोई भी जगा नहीं थी पर यहां पे उस टाइम पे available हो गया था एक तरह का external floppy drive तो उनको पे connect करके चलाना पॉसिबल था तो lastly मैं आपको एही कहना चाहूंगा अगर आप ऐसा सोचते हो कि drive letter A और drive letter B यह जो particular drive letters है इनको हम किसी भी odd drives के उपर assign नहीं कर सकते हैं यह बिल्कुल आप गलत सोच रहे हो ऐसा नहीं है यहां पे drive letter A और drive letter B इनको हम किसी भी odd drives के उपर assign कर सकते हैं अगर हमारे computer में कोई भी floppy drives की option ना हो तो अगर floppy drives की option नहीं है floppy drives लगाने की कोई जगा नहीं है तो आप obviously drive letter A और drive letter B को किसी और drive को assign कर सकते हो पर हां boot drive को आप कभी भी drive letter A assign नहीं कर पाओगे या फिर ड्राइब लेटर B आसाइन नहीं कर पाओगे boot drive तो हमेशा C drive भी रहेगा पर यहां पे जो data store करने के लिए जो भी अलग-अलग drives है इनको आप drive letter A और drive letter B DSS कर सकते हो तो मुझे उमीद है आपको वीडियो का पसंद आया होगा अगा अगर आपको दुस्तो फासंद आट या प्लोड करें जाएगी तो इससलिकेसर आज किस वीडियो को मैं परसाम्त करते हो देने के लिए दूस्त बहुत बहुत धन्यवाद गड़ गुडबाई